आए हाय, फाइनली थोड़े फड्डे शड्डे हो रहे हैं, बहुत मजा आ रहा है, अरे इतनी देर से इंटरनेट ठंडा पड़ा हुआ था भाई, मजा ही नहीं आ रहा पैंच, ना कोई एक्सपोज हो रहा है ना कोई रोस्ट हो रहा है, बोरिंग हो गया था यार।
बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे।
लेकिन कल
और, और मैंने एक सैनिटाइजर भी चोरी किया था। उसकी खुशबू अच्छी थी।
इस वीडियो को एंड तक देखना, जो मर्जी हो जाए, अभी टाइम नहीं है, बंद कर दो, बाद में देख लेना तसल्ली से, लेकिन देखनी एंड तक है। और आगे बढ़ने से पहले मैं तुम लोगों को एक छोटा सा DISCLAIMER दे दूं कि भाई ये वीडियो सिर्फ एक क्रिटिसिज्म है, एक ओपिनियन है उन चीजों पे जो ऑलरेडी पब्लिक है, और बाकी वीडियो को थोड़ा फनी करने के लिए शुगर लगाया है। किसी को भी जाके तुम लोगों को उल्टा सीधा बोलने की जरूरत नहीं है, कुछ बोलना है मुझे बोलो भाई, मेरा कॉमेंट सेक्शन नीचे खुला हुआ है भाई, मेरी बुंड ले लो, ठीक है। वीडियो को एज अ एंटरटेनमेंट पर्पज ही लेना भाई, मेरा ना asim से कोई दुश्मनी ना hania से कोई दुश्मनी, ये मेरा जस्ट एक ओपिनियन है। जिन लोगों को बैक स्टोरी का नहीं पता, किसी ने एक मीम बना दी hania aamir की लाइव स्ट्रीम को एडिट करके, जो मैं ऑब्वियस रीजंस की वजह से नहीं दिखा सकता क्योंकि वो सेक्सुअल है और बहुत घटिया हरकत भी है, तो मैं वो वीडियो के अंदर नहीं दिखा सकता। फिर एक स्नैप पोस्ट हो गई जी जिसमें hania aamir किसी काके के ऊपर लेटी हुई है, जो लीक नहीं हुई है, पूरे होशो हवास में hania aamir की गैंग की तरफ से अपलोड हुई है, जिसके बाद ऑब्वियसली अवाम ने अपना नेगेटिव रिएक्शन दिया। अब मुझे समझ नहीं आती लोग स्टूपिड हैं या जान के करते हैं यार। अगर आप कुछ ऐसी पोस्ट डालोगे तो यार लोगों ने तो बात करनी करनी है ना, आपको बेशक वो चीज सही लगती हो, आप मत डालो, अपने पास रखो। अब मैंने भी शर्ट उतार के मुजरे शुजरे किए हुए हैं, अब ज्यादातर लोगों ने उसको एज अ शुगर लिया था, उसका मीम बनाया था, मतलब शुगर मतलब शुगर ही लगाया था उसके साथ। लेकिन ऐसे कई लोग थे जो बुरा भला कह रहे थे और मतलब क्रिटिसिज्म दे रहे हैं। डालने से पहले मुझे पता था कि भाई दो तरह के लोग होंगे जो इसको एज अ शुगर लेंगे और दूसरे जो इस चीज पे मुझे बुरा भला कहेंगे या क्रिटिसाइज करेंगे, जो भी है। लेकिन अगर कोई मुझे क्रिटिसाइज कर रहा है या बुरा भला कह रहा है तो मैं इंटरनेट पे आके ब करके रो नहीं सकता। इतनी तो अकल है मेरे में, I know ज्यादा नहीं है लेकिन थोड़ी सी है, इतनी है। अब तुम लोग सोच रहे होगे कि इस पूरे सीन में asim azhar ने क्या किया। अबे इतनी हरामी ट्वीट किया उसने, अबे पेट्रोल महंगा हो गया उसकी ट्वीट की वजह से भाई, लोगों के घर पानी आना बंद हो गया उसकी ट्वीट की वजह से, बिटकॉइन गिर गया भाई उसकी ट्वीट की वजह से। ट्वीट देखने के लिए तैयार हो? तैयार हो?
नहीं।
मैं दिखाता हूं, रेडी हो? बुंड फाड़ ट्वीट है भाई, तो देखो। नहीं क्या तुम लोग को और चाहिए? नहीं नहीं बस इतना ही है। हाँ हाँ इतना ही है, वाकई इतना ही है। हाँ इसी बात पे फट गई सबकी भाई। फिर hania बाजी ने ट्वीट किया, you can either be a celebrity और a bitter ex with no dignity. अब इतनी हैवी इंग्लिश मुझे आती नहीं है, लेकिन बेसिकली asim azhar को टारगेट कर रही है ये। लेकिन मुझे समझ नहीं आ रही पिछले दिनों ये asim को दोस्त नहीं थी कह रही,
क्योंकि asim की नेचर इस तरह की है, लाइक he is not into fights, is just like Hania, that's why I think they get along really well. इसका आंसर मैंने दे दिया। hania जा, तुझे मैंने जा तुझे माफ किया।
He's asking if we're still together. We are, we're friends. We're not together. We're not dating. We're not a couple. Uh, but we are there for
तो मुझे भी नहीं पता था।
अब अचानक से एक्स हो गया। अबे माइंड तो बना लो पहले, दोस्त है, अब्बू है, बेटा है, एक्स है, वाई है, जी है।
खैर इस ट्वीट के बाद asim को लोगों ने hate देनी शुरू कर दी क्योंकि hania ने इस पूरी सिचुएशन को इस तरह से मैनिपुलेट किया था कि asim जो है इसकी वो जो लाइव स्ट्रीम वाली मीम थी उसका मजाक उड़ा रहा है। एक ही स्टेटमेंट के अंदर एक्स वैक्स वाली बात भी कर दी कि एक्स हो गया, ये हो गया, और फिर वो उस मीम की बात भी कर दी। तो जाहिर है लोगों को यही लग रहा है ना कि ये दोनों चीजें आपस में जुड़ी हुई हैं। Did Asim Azhar ask that man to on your picture? Why are you making two things together? Is that even making sense? Exactly, she is making three different topics together to gain that extra full support from public figures. By the way, that live video is fake and edited, but she won't mention it क्योंकि उसको बिना बीच में लाए अपने आप को डिफेंड कैसे करेगी। अच्छा वैसे शुक्र है अवाम ने ना थोड़ा बहुत कुछ हद तक रियलाइज किया है, बेशक आंखों में काफी हद तक पट्टी है तुम लोग के, लेकिन थोड़ा थोड़ा रियलाइज कर रहे हो तुम लोग।
बहुत तेज हो रहा है।
खैर hania बाजी, आपने bitter ex with no dignity वगैरह तो लिख दिया और रोने भी शुरू कर दिए, एंटी बुलिंग कैंपेन भी चलानी शुरू कर दी, लेकिन मुझे ये समझ नहीं आ रही कि अगर एंटी बुलिंग कैंपेन चलानी है तो फिर आयमा बेग के साथ लाइव सेशन पे आके पब्लिकली फ्रेंड जोन कर दिया asim को।
कोई पूछ रहा है कि asim को क्यों छोड़ा?
asim को किसने छोड़ा है? किसी ने नहीं छोड़ा।
पूछेंगे तुमसे पूछ रहे हैं।
बारह हजार बंदा बैठ के देख रहा है, लाइव चैट इतनी तेजी से ऊपर नीचे जा रही होती है, लेकिन जान के asim azhar वाला कमेंट ही पढ़ना है। क्यों? क्योंकि asim की पे उंगल भी तो करनी है ना, पे उंगल नहीं करेंगे तो भाई बात कैसे होगी हमारी, ट्रेंड पे कैसे आएंगे हम?
And if you think that I'm still holding on to something, you should go fuck yourself.
Music.
आए मैंने गाने में गो फक योरसेल्फ बोल के asim azhar का ब्रेकअप सॉन्ग है वो कमेंट पिन कर दिया। कितनी फनी हूं ना मैं, बहुत फनी, ओए बहुत फनी हूं मैं। अरे I am so funny, I am so funny. देखो बुलिंग इज बैड, मैं इस चीज की कैंपेन इसलिए नहीं चला सकता क्योंकि मैं खुद भी रोज videos ही बनाता हूं, लेकिन बुलिंग इज बैड। लेकिन मुझे नहीं लगता कि hania aamir को इजाजत है एंटी बुलिंग कैंपेन चलाने की। hania asim और जितनी भी सिचुएशन है ना, इसको थोड़ा साइड पर रखो। मैंने तुम लोगों को ना एक बात बताता हूँ। देखो मैं कोई टीवी से नहीं हूँ, ना ही मैं कोई ड्रामों में आता हूँ, ठीक है। मैं एक यूट्यूबर हूँ जिसने अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा अचीव किया है। हमारी बहुत बड़ी फैमिली है, थैंक्स टू यू गाइस। हम लोग समटाइम्स लिटरली टीवी के ड्रामे ट्रेंडिंग पे चल रहे होते हैं, उनको क्रॉस करके हमारी वीडियो ट्रेंडिंग वन पे आती है, ऐसे भी कई बार हुआ है। तो मुझे ना ये जो इंडस्ट्री है ना उसका आइडिया है, जो कहते हैं ना कि मीडिया में गंद बहुत है, वो अगर एक्सपोज करना शुरू कर दिया ना, फट जाएगी तुम लोगों की। लाइक मैं अगर तुम लोगों को कुछ शो करूँ ना, तुम लोगों ने कहना है अबे पैन तो यार ये यार ये तो दो दिन पहले नाते पर रहा अपने स्टोरीज पे। बहुत ज्यादा फेकनेस है, बहुत ही ज्यादा, कि मैं तुम लोगों को बता नहीं सकता। और यही रीजन है कि मैं आउट हूँ इन चीजों से। मैं instagram पे ना किसी को फॉलो करता हूँ, बहुत कम लोग हैं, थोड़ा म्यूजिक से रिलेटेड जितने लोग हैं उनको मैं फॉलो करता हूँ, एक्टर एक्ट्रेसेस थोड़े बहुत जो मुझे पॉजिटिव वाइब देते हैं उनके साथ, बाकी मैं आउट हूँ भाई इस चीज से। यार हमारी Twitter की इंगेजमेंट, हमारी instagram की इंगेजमेंट कई टीवी एक्ट्रेसेस, इलीट सेलिब्रिटीज से भी ज्यादा है यार।
मुझे जरूरत ही नहीं है इनमें पढ़ने की। मैं तुम लोगों को जस्ट एक डार्क साइड बता रहा हूँ ऑफ पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज मीडिया। और डोंट गेट मी रॉन्ग, मैं पहले ही क्लियर कर दूं, मैं ये नंबर या एंगेजमेंट बता के फ्लेक्स नहीं कर रहा। मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि मुझे किसी के चुकने की जरूरत नहीं है। मुझे जो चीज़ गलत लग रही है वो मैं तुम लोगों को बता रहा हूँ। किसी की मैनिपुलेटेड बातों में मत आया करो, टाइम लगा के थोड़ा सोच के रिसर्च कर लिया करो। अव्वल तो इंजॉय किया करो यार। किसी का फड्डा चल रहा हो ना, साइड्स लेने की जगह ना तुम लोग बैठ के फुप्पी फुप्पी बन जाया करो। जो मजा फुप्पी बनने में है ना, बहुत मजा आता है भाई। मतलब बैठ के एंजॉय करो यार, शो एंजॉय करो। अबे टीवी ड्रामे इतने बोरिंग ड्रामे हैं जो उससे ज्यादा ड्रामे ये Twitter पे लगा लेते हैं भाई, मजा उसका ज्यादा मजा आता है। ऑनेस्टली बता रहा हूँ, ये मजाक जोक नहीं मार रहा मैं। तुम लोग एक चीज नोटिस करना, Hania Aamir is always the centre of attention. कोई ना कोई पंगा जरूर चल रहा होता है भाई। लोग मुझे कंट्रोवर्शियल कहते हैं, अबे साल में कोई पांच छह बार तो हैशटैग ट्रेंडिंग hania aamir चल पड़ता है भाई। इंतहा का अनफनी सा एंगेजमेंट अप्रैल फूल प्रैंक।
Thank you.
अबे मुझे डर लग रहा है, फक। लाइव सेशन पे लोगों को बुला के अपने एक्स के बारे में बातें करके उसके ब्रेकअप का मजाक उड़ा के कट गया कट गया जैसी बातों को लाइक करके, और फिर ये भी कहना है कि बुलिंग नहीं होनी चाहिए। I am not buying it भाई। एक चीज ना पब्लिकली पोस्ट हुई है ये सोच के कि ये बिल्कुल सही है और अवाम हमें सपोर्ट करे इस चीज पे। मतलब अगर आप अपना प्राइवेट मूवमेंट गुजार रहे हो, अबे उसको फिल्म करके जो है ना स्टोरियों पे नहीं लगाना होता। अब आपको वो चीज सही लग रही है वो ठीक है, वो आपका मसला है, कोई उस पर आर्ग्यू नहीं कर सकता। लेकिन बीइंग अ पब्लिक फिगर इतना तो पता होना चाहिए ना कि इस पे लोगों का नेगेटिव रिएक्शन ही होगा। पब्लिक को एक इंटेंशन भी देख लेनी चाहिए कि उसका किसी का दिल दुखाने की इंटेंशन नहीं थी। मुझे तीन चार साल हो गए यूट्यूब पे, मैं किसी लड़की के साथ बाहर भी जाऊँ ना, दोस्त भी हो जो मर्जी हो, मैं उसके साथ बाहर भी जाऊँ अपना मुंह छुपाता फिरता हूँ कि कोई तस्वीर ना ले ले, उसने तस्वीर लेके डाल दी, अलादा इंटरनेट पे नया टॉपिक बन जाना है। अगर मेरे किसी स्टोरीज या व्लॉग के अंदर कोई लड़की आती भी है तो हम लोग सिर्फ शुगर लगा रहे होते हैं, कोई भी उसमें रोमांटिक मूवमेंट नहीं हो रहा होता, क्योंकि मुझे पता है कि मैं अगर कुछ रोमांटिक डाल दूंगा तो भाई लोग उसके बारे में बात करेंगे। इतना इतना फुद्दू तो हूं नहीं मैं कि भाई मैं एक्सपेक्ट करूं कि भाई लोग मुझे अब कुछ कहें भी ना।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
मैं बीइंग अ यूट्यूबर बताऊं, मुझे तीन से चार साल हो गए यूट्यूब पे, मुझे दस से पंद्रह death threats, actual death threats daily की आती हैं जो मेरे पे हैं। एवं कोई उठ के ईमेल कर देगा, मैसेज कर देगा, तेरे घर आ रहा हूं तुझे कत्ल करने। बहुत कॉमनली मुझे मैसेजेस आते हैं यार इस तरह के। एनीवन विद लाइक मिलियन के करीब फॉलोइंग, स्पेशली लड़के आते ही आते हैं। ईमेल चेक कर रहा होता हूँ, कोई कह देगा एड्रेस निकलवा लिया तेरा, आ रहा हूँ, एंड I am like चला पट। लेकिन मैं उस चीज़ को लेके रोना धोना नहीं कर सकता क्योंकि मैं अपनी मर्जी से यूट्यूबर बना हूं। मुझे इन कॉन्सिक्वेंसेस का पता है कि भाई हेट भी होगा, आपका मजाक भी उड़ाया जाएगा, आपको बुली भी किया जाएगा, लेकिन ऐसे कई लोग होंगे जो आपको सपोर्ट करेंगे, तो आपको इस पे ध्यान नहीं देना। आए दिन कभी Twitter खोलो, अबे इतनी बुंड लेते हैं मेरी भाई, अब तो इतनी बुंड लेते हैं, मैं उनके साथ बैठ के हंसता हूं। अगर मुझे इन चीजों में नहीं पड़ना, मैं यूट्यूब चैनल डिलीट करूं, अपनी डिग्री पूरी करूं, कोई काम धंधा ढूंढ लूं, यही हो सकता है। तो जितने भी सेलिब्रिटीज हेट की बात करते हैं कि यार हमें हेट ना दो, स्पेशली चुतिया आप पे मार के कहते हैं कि यार हमें हेट ना दो, चौड़े हो जाते हैं कि भाई हमें क्यों हेट कर रहे हैं भाई, जज क्यों कर रहे हो भाई, ये जजमेंटल अवाम। अबे तुम लोग एक काम करो भाई, अपना इंस्टा विंस्टा डिलीट मारो, काम धंधा ढूंढ लो, सोल्यूशन यही है बस। यार आगे बढ़ने से पहले मैं तुम लोगों को बताऊं, आपस की बात है यार, पिछले दिनों ना बिटकॉइन गिर गया था तो मैंने थोड़े पैसे वैसे लगाए हुए थे, तो सीन थोड़ा बैड हो गया था, तो इसलिए इस वीडियो को स्पॉन्सर किया है OctaFX Copytrading ने। OctaFX Copytrading एक स्मार्ट इन्वेस्टमेंट टूल है बाय OctaFX, एक ट्रस्टेड इंटरनेशनल ब्रोकर। जो लोग फोरेक्स की दुनिया में अपने पहले कदम रखना चाह रहे हैं या जिनके पास टाइम नहीं है और वो फिर भी इस मार्केट में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं, उनके लिए ये परफेक्ट है। OctaFX Copytrading best traders की परफॉर्मेंस पे आपको फेयर और ट्रांसपेरेंट स्टैट्स देती है। इनका new risk score traders को रैंक और एवेल्युएट करता है ताकि आपको पता हो कि आपने उसी को कॉपी करना है। The one using reliable earning strategy that yields a result. ज्यादा ही अंग्रेजी नहीं होगी। OctaFX Copytrading बहुत से डिपॉजिट और पे आउट्स ऑप्शन देता है, इंक्लूडिंग पाकिस्तानी लोकल बैंक्स, ताकि आपको अपने प्रॉफिट लेने में देर ना करनी पड़े। लिंक इन द डिस्क्रिप्शन से OctaFX को डाउनलोड करो और अपने फर्स्ट डिपॉजिट से 50% का बोनस पाओ। प्रो की तरह ट्रेडिंग करो विद OctaFX Copytrading। चलो भाई, मैं तुम लोगों को बता दूं कि वो जो लाइव स्ट्रीम वाली मीम थी ना, वो वायरल इतनी हुई भी नहीं थी। hania aamir की इस वीडियो से पहले मुझे पता भी नहीं था कि किस वीडियो की बात हो रही है। इसने वीडियो के नीचे लिखा ये चीज, मैंने उसको बाकायदा सर्च किया, दोस्तों से पूछा, उसके बाद ही मुझे एक पिक्चर मिली, फिर बाद में मजीद रिसर्च करने के बाद मुझे वीडियो मिली। तो यार जितनी भी सेलिब्रिटीज हैं, एक निकम्मे यूट्यूबर से पीस ऑफ एडवाइस ले लो। जिस चीज को आप चाहते हो ना कि वो चीज वायरल ना हो, उसके बारे में बात नहीं करते। इस वीडियो को देखने वालों में से भी ऐसे कई लोग होंगे जिन्होंने वो लाइव स्ट्रीम वाली मीम इस वीडियो से पहले नहीं देखी थी। hania aamir का हैशटैग ट्रेंडिंग पे आने से पहले वो लाइव स्ट्रीम वाली मीम नहीं देखी थी। ऐसे कई लोग हैं, मैं भी हूं। और वो जो मीम है ना वो फेक है, वो असल में लाइव स्ट्रीम नहीं है, वो किसी ने एडिट की है।
Stranger Things season 4 is del- What? No.
आगे बढ़ने से पहले मैं एक चीज क्लियर कर दूं, इट डजंट मैटर कि वो फेक है या असली है, गलत गलत है, जिसने भी वो हरकत की है बहुत घटिया हरकत की है, और ऐसे जितने भी लोग हैं जिनको लगता है कि वो चीज सही है वो भी घटिया है। यार मेरी ऐसी कुछ तस्वीरें हैं कुछ लोगों के साथ जो मैं चाहता हूं कि नहीं होनी चाहिए थी, कुछ ऐसे वॉइस नोट्स हैं जो पब्लिकली लीक हो गए जो मैं चाहता हूं कि यार नहीं होने चाहिए थे, लेकिन मैं ना कभी उसके बारे में बात नहीं करूंगा, उसके बारे में रोना नहीं करूंगा, उसको टॉपिक नया बना के उस पर वीडियो नहीं बनाऊंगा अगर मैं चाहता हूं कि वो मजीद लोग ना देखें। जिस चीज को पचास बंदे देख रहे हैं, मुझे उसके बारे में बात करके उस पर वीडियो बना के उस पर रोना धोना करके पांच लाख लोगों तक नहीं पहुंचानी। पागल वागल नहीं हूं मैं। अच्छा शायद थोड़ा सा, जिसके अंदर थोड़ा सा भी दिमाग है ना वो रियलाइज करेगा कि यार ये वीडियो जो है ना ये एक वेल मेड वीडियो है, इस वीडियो को बनाया गया है, एक्ट किया गया है, ट्राइपॉड या किसी सपोर्ट पे मोबाइल को रख के रिकॉर्ड किया गया है, उस पर फिल्टर भी लगाया गया है। या शायद मैं फुद्दू हूं, मैं शायद टेक्नोलॉजी में बहुत पीछे हूं, जो शायद मुझे ऐसा मोबाइल का नहीं पता जो खुद ब खुद ऑन हो के मुझे रिकॉर्ड कर देगा जैसे ही मैं रो रहा हूँ, और फिर उस पर फिल्टर भी लगा देगा, फिर instagram पे भी पोस्ट कर देगा। हो सकता है मुझे ऐसे मोबाइल का ना पता हो।
कुछ मजीद सेलिब्रिटीज उतर आए मैदान में सपोर्ट करने एंटी बुलिंग कैंपेन को, जो सही है, लेकिन उसमें से ना कुछ ऐसे फनी वाले भी थे। मैं फनी वाले तुम लोगों को दिखाता हूँ एक बार। यासिर हुसैन हाँ जी कहता है जी बुलिंग नहीं होनी चाहिए। ये अर्तुगुल का खब्बा टट्टा पिछले दिनों hania aamir की स्किन कंडीशन का मजाक बना के उसको दानेदार बोल रहा, लेकिन अब भाई साहब को हीरो बनना है। तुम लोगों को ये इंडस्ट्री की फेकनेस का आइडिया हो रहा है ना आहिस्ता आहिस्ता। अच्छा फिर hania ने उसका जवाब दिया कि भाई दोस्त मेरा पागल वागल हुआ है, आगे से सफाई क्या देते कि एक्नी को उर्दू में दाने ही तो कहते हैं, तो मेरा पुत्र तेरे जैसे को भी उर्दू में चुतिया ही कहते हैं, नाम रख दे फिर। कसम से मनहूसियत बाहर आ रही है स्क्रीन से, इसकी फोटो देखनी पड़ गई पैन। इन शॉर्ट हिपोक्रेसी बहुत ज्यादा होती है इंडस्ट्री में, थोड़ा ध्यान रखा करो, हर किसी को हीरो बनाना जरूरी नहीं होता। अब ये वीडियो थोड़ी कंट्रोवर्शियल है, इसलिए मैं कोई लाइक गोल वगैरह नहीं रख रहा। तुम लोग अगर मेरी किसी बात से एग्री करते हो तो feel free to like this video और subscribe subscribe करो यार, और bell icon भी, bell icon में दबाना ही दबाना है। तो अगर आप एग्री करते हो तो लाइक मारो, वरना कोई जबरदस्ती नहीं है। मिलते हैं अगली वीडियो में, बाय बाय। मैं जाते जाते ना एक चीज पहले ही क्लियर कर दूं कि इस वीडियो में जितनी भी बातें की है ना ऑलरेडी पब्लिक है, मैं कुछ एक्सपोज नहीं कर रहा। जो चीज पब्लिकली है उस पर मैं दे रहा हूं अपना ओपिनियन। मुझे क्यों hania aamir हिपोक्रेट लगती है, विदाउट अ डाउट जो लाइव स्ट्रीम वाली मीम है बहुत घटिया हरकत है, और जिसको लगता है कि वो सही है वो भी घटिया है। जिसने भी किया बहुत बुरा किया, and no woman deserves this. जहां आप चाहती है कि इन चीजों की वजह से बुलिंग वुलिंग नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, लेकिन बात वही आ गई, में उंगल करोगे तो स्मेल तो आएगी। और बाकी मैं एक चीज दोबारा मेंशन कर दूं, इसी वीडियो पे चवले मारो जो भी मारना है, नीचे कमेंट के अंदर अगर फड्डे करने हैं नीचे इस वीडियो के अंदर करो, ठीक है, बाहर जाके किसी के Twitter पे या किसी के कमेंट सेक्शन पे नहीं करना। एक और चीज मैं मेंशन करना चाह रहा हूं कि यार मीम्स बनाओ, मजाक भी बनाओ, लेकिन शुगल में बनाओ, किसी को पर्सनल अटैक ना करो या कुछ सेक्सुअल वे में ना लेके जाओ, क्योंकि ये फिर एंटरटेनमेंट नहीं, ये फिर घटिया हरकतों में आ जाती है। लड़कियों पे हमेशा हल्के आते हैं, औरत मर्द जितना ताकतवर नहीं होता, तो इस चीज का भी ख्याल रखो। ये वीडियो जस्ट एक क्रिटिसिज्म थी और मेरा ओपिनियन था, तुम लोग इस वीडियो को एज अ शुगल लेना, तो बस इतनी सी बात है। अबे लुल्ली के मुंह वाले, इतनी सी बात है तो फिर पंद्रह मिनट की वीडियो क्यों बना दी यार? वो जो उसका अप्रैल फूल वाला प्रैंक था ना, वो बहुत अनफनी था बहन।